Hello everyone, Prime Knowlege one eight one में आप सभी का स्वागत है। आज हम जंतुओं में पोषण, जंतु अपना पोषण किस तरह प्राप्त करते हैं, इसके बारे में हम आज जानेंगे। जंतुओं में पोषण, सजीवों द्वारा भोजन ग्रहण करने एवं इसके उपयोग की विधि को पोषण कहते हैं। पोषक पदार्थों को शरीर द्वारा ग्रहण करना, उनके उपयोग से शरीर की वृद्धि तथा मरम्मत करना पोषण कहलाता है। पोषक पदार्थ शरीर की वृद्धि तथा विभिन्न जैव क्रियाओं बायोलॉजिकल प्रोसेस में सहायता करते हैं। वे पदार्थ जो जंतुओं की जैविक क्रियाओं के संचालन के लिए आवश्यक होते हैं, पोषक पदार्थ कहलाते हैं। भोजन प्राप्त करने की विधि के आधार पर पोषण को दो प्रकारों में बांटा गया है, स्वपोषी पोषण और दूसरा परपोषी या विषमपोषी पोषण। स्वपोषी पोषण ऐसा पोषण जिसमें जीव अपने लिए आवश्यक सभी कार्बनिक पदार्थों का संश्लेषण स्वयं करते हैं, स्वपोषी पोषण कहलाता है। ऐसे जीवों को स्वपोषी जीव कहते हैं। स्वपोषण को दो भागों में विभाजित किया गया है, प्रकाश पोशी जीव और दूसरा रसायन पोशी जीव। प्रकाश पोशी जीव अधिकतर स्वपोषी जीव जैसे हरे पौधे, यूग्लीना, वॉल्वॉक्स जिनमें क्लोरोफिल पाया जाता है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा सौर ऊर्जाओं को रासायनिक ऊर्जाओं में परिवर्तित करते हैं। संश्लेषण हेतु आवश्यक कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड के स्वांगीकरण से प्राप्त करते हैं। रसायन पोषी जीव लौह जीवाणु फेरोबेसिलस तथा लेप्टोथ्रिकस अकार्बनिक यौगिकों के ऑक्सीकरण से ऊर्जा प्राप्त करके आवश्यक यौगिकों को रासायनिक संश्लेषण करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड के स्वांगीकरण से संश्लेषण हेतु आवश्यक कार्बन प्राप्त करते हैं। परपोषी या विषमपोषी पोषण सभी जीव सरल अकार्बनिक पदार्थों जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, जल से अपना भोजन निर्मित नहीं कर पाते हैं। वे अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों या पौधों पर निर्भर रहते हैं। उन्हें परपोषी या विषमपोषी कहा जाता है। परपोषी जीव अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते, वे अपने भोजन के लिए दूसरों पर आश्रित रहते हैं। उदाहरण मनुष्य, कुत्ता, बिल्ली, हिरण, गाय, शेर, बकरी, यीस्ट आदि। परपोषी पोषण प्रणालियों को चार प्रकारों में बांटा गया है। प्राणी समपोषण, मृतोपजीवी पोषण, परजीवी पोषण, सहजीवी पोषण। प्राणी समपोषण इसमें जीव भोजन को ठोस रूप में ग्रहण करते हैं। इनका भोजन पादप उत्पाद या जंतु उत्पाद कुछ भी हो सकता है। ये संपूर्ण भाग को ठोस या द्रव अवस्थाओं में ग्रहण करते हैं। खाद्य स्वभाव के आधार पर जंतुओं को निम्न भागों में बांटा गया है। शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी। शाकाहारी शाकाहारी जंतु जो घास तथा अन्य वनस्पतियों को जो अपना भोजन पौधों या उनके उत्पादों से प्राप्त करते हैं, शाकाहारी जंतु कहलाते हैं। उदाहरण घोड़े, मवेशी, भेड़, बकरी, हिरण, चूहे, खरगोश, ऊँट, गाय आदि। मांसाहारी वे जंतु जो मांस खाते हैं, मांसाहारी जीव कहलाते हैं। उदाहरण कुत्ता, बिल्ली, लोमड़ी, शेर, बाघ, छिपकली आदि। सर्वाहारी वे जंतु जो अपना भोजन पौधे और जंतु दोनों को खाकर प्राप्त करते हैं, सर्वाहारी कहलाते हैं। उदाहरण कुत्ता, मनुष्य, भालू, सुअर, कौवा आदि। मृतोपजीवी पोषण वे जीव जो अपना भोजन मृत व सड़े हुए अकार्बनिक पदार्थों से प्राप्त करते हैं, मृतोपजीवी कहलाते हैं। ये जीव मरे हुए जीवों, सड़ी पत्तियों, सड़ी लकड़ी से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। कवक व अन्य जीवाणु या बैक्टीरिया मृतोपजीवी होते हैं। परजीवी पोषण जो जीव जीवों के साथ रहकर उससे अपना भोजन प्राप्त करते हैं, अपने पोषक के शरीर पर या शरीर के अंदर रहते हैं, उससे अपना भोजन लेते हैं, परजीवी कहलाते हैं। परजीवी जीव पोषी जीव के शरीर से मौजूद कार्बनिक पदार्थों को अपने भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। प्लाज्मोडियम, लीवर फ्लूक, फीताकृमि, एस्केरिस, जोंक, जूं, मच्छर आदि। सहजीवी पोषण दो भिन्न प्रजातियों के जीवों के बीच घनिष्ठ संबंध जिनमें दोनों को लाभ होता है, सहजीविता कहलाता है तथा ऐसे जीवों को सहजीवी कहते हैं। ऐसे संबंध के माध्यम से प्राप्त पोषण को सहजीवी पोषण कहते हैं। सहजीविता के अंतर्गत जब दोनों जीवों को लाभ होता है तब इसे सहोपकारिता कहते हैं। जब एक सदस्य को लाभ होता है और दूसरे को कोई नुकसान नहीं होता है तो उसे सहभोजिता कहते हैं। Thank you.